चलेगा तो रासायनिक अभिक्रियाओं को कंटिन्यू करते हुए एक और वीडियो लेकर आए बहुत ही शानदार, मेथिल अल्कोहल से एथिल अल्कोहल। इससे पहली वाली वीडियो में आपने एथिल अल्कोहल से मेथिल अल्कोहल बनाना सीखा था। इस वीडियो में हम मेथिल अल्कोहल से एथिल अल्कोहल बनाना सीखेंगे। देखिएगा बहुत ही प्यारा कॉन्सेप्ट के साथ में हम स्टार्ट कर रहे हैं मेथिल अल्कोहल, यानी कि C H three O H, ये होता है आपका मेथिल अल्कोहल। मेथिल अल्कोहल की क्रिया करके हम इसमें सबसे पहले ये चार पदों में बनता है। पहली बात तो कितने पदों में? चार पदों में याद कर लीजिएगा, आ, चार, फोर स्टेप्स में ये कंप्लीट होती है रिएक्शन, चार पदों में बनेगा। ठीक है, पहले पद में हम क्या बनाएंगे? मेथिल क्लोराइड। और मेथिल क्लोराइड कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, इस तरह से C H three O H है, हालांकि हम इसमें क्या कर दें, एन ए सी एल मिला दें और यहाँ पे क्या होगा, ये वाला सी एल यहाँ पे जुड़ जाएगा तो C H three C L बन जाएगा और एन ए के साथ O H, N A O H मिलकर निकल जाएगा। ऐसे कर दोगे तो ये रिएक्शन गलत है। ठीक है, हालांकि इस पर पूरा नंबर मिल जाता है लेकिन ये गलत मानी जाती है। हम यहाँ पे सिस्टमिक तरीके से चलेंगे। यहाँ पे हम क्या करते हैं, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड यानी कि पी सी एल फाइव से हम क्रिया कराते हैं। जैसे हम पी सी एल फाइव से क्रिया कराएंगे तो C H three C L आपका बन जाएगा, C H three C L बन गया। अब यहां से देखिएगा, केवल यहां से एक सी एल यहां पर इस्तेमाल हुआ तो यहां से ओ एच बचा और एक पी बचा और सी एल फोर बचा। जब पी और सी एल बचते हैं और ओ भी दिखाई दे रहा है तो हमेशा आपका P O C L three ये हमेशा निकलेगा, P O C L three. ठीक है, फास्फोरस हाइपोक्लोराइड, ओके, ये निकल गया। अब पी गया, यहां से तीन सी एल थ्री यानी तीन सी एल गए तो बचा क्या, केवल एक सी एस सी एल बचा और एक एच बचा, तो यहां से एक एच सी एल और निकाल दो। ठीक है, तो ये मेथिल क्लोर, ये क्या है, मेथिल अल्कोहल से मेथिल क्लोराइड बन गया। ठीक है, पहला स्टेप मेथिल अल्कोहल से मेथिल क्लोराइड बनाते हैं। फिर इससे हम क्या करते हैं, हाइड्रोजन साइनाइड की क्रिया करवाकर मेथिल साइनाइड बनाते हैं। क्या बनाएंगे, मेथिल साइनाइड बनाएंगे। यहां से हाइड्रोजन साइनाइड की क्रिया कराकर हम क्या बनाएंगे, देखिएगा यहां से आपका ये सी एच थ्री है और यहां से आपका कौन सा समूह लेंगे, केवल ये वाला समूह यहां पर आकर जुड़ जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, मेथिल साइनाइड। इसका नाम है मेथिल साइनाइड, ये बन गया। अब निकलेगा क्या वो भी सीख लो। यहां से H और ये Cl, तो वही चीज HCl निकल गया, ठीक है। पहला पद, दूसरा पद, अब तीसरे पद की ओर बढ़ रही है रिएक्शन। तीसरा पद, तीसरा पद यहां पे लिख दे रहे हैं, तीसरा ये आगे बढ़ेगा, ऐसे आगे लिख दे रहा हूं मैं इस तरह से, ठीक है। तीसरा पद, तीसरे पद में हम क्या करेंगे देखिएगा, ध्यान से समझ लेना। तीसरे पद में हम क्या करा रहे हैं, इसका अपचयन करा दे रहे हैं। क्या करा दे रहे हैं, अपचयन करा दे रहे हैं। तो इसमें क्या करेंगे हम, एक हाइड्रोजन जोड़ देंगे, ठीक है। और ये देखिए इसका मतलब क्या है, इसका ऑक्सीकरण, ठीक है, और ये अपचयन हो रहा है, ऑक्सीकरण अपचयन, ठीक है। अब इसका मतलब होता है नवजात ऑक्सीजन, जो बड़े ब्रैकेट में लिखी होती है उसको बोलते हैं नवजात ऑक्सीजन। और ये नवजात हाइड्रोजन, नवजात हाइड्रोजन ले लेंगे। और हम क्या करेंगे, यहां पर आपका देख, देख रहे हो ना यहां पर, तो यहां पर हम हाइड्रोजन साइनाइड, या ऐसे करो C two H five N H two बना दो। क्या बना दे, एथिल एमीन। ये क्या बन गया, एथिल एमीन बना दो। एथिल एमीन ज्यादा बेटर रहेगा, एथिल एमीन, एथिल एमीन बना दीजिए। एथिल एमीन बनाने के लिए हमको करना क्या पड़ेगा, देखिएगा यहां पर ये मतलब ये वाली रिएक्शन चल रही है इससे आगे की, ठीक है ना, यहां से आगे बढ़ा रहे हैं ना हम इस तरीके से, हम एरो लगा दे, जगह होती तो यहाँ पे लिख देता, ठीक है। तो ये अब देखिए जरा ध्यान से, यहां से आगे जा रही है, यानी कि ये, ये रिएक्शन यहां से आगे बढ़ रही है, ठीक है। ये सी, सी और सी, सी टू आ गया, और एन, एन यहाँ पे एक ये आ गया, सी टू आ गया, एन आ गया। यहाँ पर एच तीन है और यहाँ पे कितने हैं, पाँच और दो सात हैं, तो यहाँ पे तीन, यहाँ पे चार एच की आवश्यकता है, तो हम चार की मल्टीप्लाई कर देंगे इसमें और ये हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ो, ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से आगे की क्रिया, एक पद, दो पद, और यहाँ से आगे का यह तीसरा पद, अब चौथे पद में वे बन जाएगा। हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए एथिल एल्कोहल चाहिए, एथिल एल्कोहल चाहिए। तो अब हम किसकी क्रिया करा दे रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर वही चीज आप NaOH की क्रिया करा दीजिए। अब NaOH की क्रिया जब कराएंगे तो ये वाला OH समूह यहाँ पर आकर जुड़ जाएगा, तो क्या बन जाएगा सी टू एच फाइव, और ये वाला जो OH समूह था, ये वाला OH, तो ये यहाँ पर आकर जुड़ गया और ये बन गया आपका एथिल एल्कोहल। क्या बन गया, एथिल एल्कोहल बन गया। अब यहाँ से क्या है, एन ए निकला, ठीक है, एन ए निकला, और यहाँ से आपका, अ, ये एन एच टू निकला, एन ए निकला और आपका एच टू यानी कि एच टू निकला, एन एच टू ये निकला। अब ये मिलकर क्या बना सकता है देखिएगा, और एक O B O H, O H तो यहाँ पर लग गया ना, C two H five O H लग गया। तो ये देखिएगा यहाँ से कुछ, अ, एन के साथ में आपका एन ए, ये तो कुछ नहीं बन रहा। तो अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, किस चीज़ से क्रिया कराएँ हम, हम यहाँ पे एन ओ एच से क्रिया नहीं करा रहे, एन ओ एच से क्रिया मत कराइएगा। तो फिर किससे कराएँगे हम क्रिया, हम यहाँ पर क्रिया करा दें आपका, किस चीज़ से क्रिया कराएँ, यहाँ पर आप इससे क्रिया मत कराइए, तो इसको अभी मारिए गोली, ठीक है, ओके। हम यहाँ पर क्रिया करा रहे हैं आपकी एच एन ओ टू से, एच नाइट्रस अम्ल एच एन ओ टू, ठीक है, किससे क्रिया करा रहे हैं, नाइट्रस अम्ल से, ये एच एन ओ टू। एक होता है एच एन ओ थ्री, ये नाइट्रिक अम्ल होता है, ये नाइट्रस अम्ल होता है, ठीक है, इससे क्रिया करा रहे हैं। तो होगा क्या, यहाँ से एक एच और ये वाला एक ओ यहाँ पर आके जुड़ गया, ओ एच बन गया, एथिल अल्कोहल बन गया, ठीक है। अब यहाँ से एक एच गया, यहाँ से एक ओ गया, यहाँ से एन बचता है और एक ओ बचा, और आपका इधर एन एच टू बच रहा है, क्योंकि ये यहाँ से इन दोनों से मिलके ये चीज़ तो आ रही है यहाँ से एन एच टू बचा। तो अब देखिएगा एक एच टू मिलकर एच टू और ओ के साथ मिलकर जल निकल जाएगा, और यहाँ से एन टू, एन टू मिलकर ये क्या हो जाती है, फुर्र हो जाती है, यानी नाइट्रोजन बनकर ये निकल जाती है। तो ये इस तरह से ये रिएक्शन बन जाती है, ठीक है, बन गई नहीं बन गई रिएक्शन पूरी। तो आप इनको चार पदों में अलग-अलग तरीके से लिख सकते हो या डायरेक्टली भी कर सकते हो। कभी-कभी ये क्या है, मैथिल अल्कोहल से मैथिल साइनाइड बनाने के लिए आ जाए, मैथिल अल्कोहल से मैथिल क्लोराइड बनाने के लिए आ जाए, मैथिल साइनाइड से एथिल एमीन बनाने के लिए आ जाए, मैथिल अल्कोहल से एथिल एमीन बनाने के लिए आ जाए, मैथिल अल्कोहल से एथिल अल्कोहल या मैथिल साइनाइड से ये एथिल एमीन से एथिल अल्कोहल बनाने के लिए आ जाए, तो आप इस तरह से बनाओगे, ठीक है। चलिए कर लीजिए इसको रिएक्शन को, ठीक है, चलिए बहुत जल्दी इसको कर लीजिए। फिर आगे एक और शानदार रिएक्शन हम कराने जा रहे हैं, बहुत ही शानदार रिएक्शन करा रहे हैं, आप देखिएगा प्यारी सी रिएक्शन कराएँगे जो कई पदों में होगी पूरी। अब देखिएगा चौथी रिएक्शन पर आ जाते हैं। चौथी रिएक्शन करेंगे हम, मेथिल एल्कोहल से, मेथिल एल्कोहल से एसिटिक अम्ल, एसिटिक अम्ल। देखिएगा ये रिएक्शन ही करनी है, यही रिएक्शन बार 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 बार, देखो यही रिएक्शन चलती है, बस थोड़ा सा अंतर है। देखिए मेथिल एल्कोहल यानी कि C H three O H, इसकी क्रिया हमने किससे करा दी, पी सी एल फाइव के साथ करा दी, तो हमारा C H three C L बन जाएगा। निकल क्या जाएगा, देखिए यहाँ से एक सी एल बचा, यानी कि पी और सी एल ओ मिल रहा है तो P O C L three निकलेगा और एक एच सी एल निकलेगा। ये चीज़ हम जानते हैं, देखो ये वाली चीज़ आ गई। फिर इसकी क्रिया हम किससे करा रहे हैं, एच सी एन से करा रहे हैं, हाइड्रोजन साइनाइड से। हाइड्रोजन साइनाइड समूह इस पर जुड़ जाएगा, C H three C N ये आ जाएगा यहाँ से, और यहाँ से निकल क्या जाएगा आपका एच सी एल निकल जाएगा। ओके, हाइड्रोजन साइनाइड आ गया। अब इसकी क्रिया हम किससे करा दें, इसकी क्रिया हम करा रहे हैं हाइड्रोजन साइनाइड के बाद में, यहाँ से हम क्रिया इसकी करा रहे हैं एच टू ओ से, क्योंकि हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए C H three C double O H acetic अम्ल के लिए, तो C H three C double O चाहिए, तो ये ओ ओ एच किस में आता है, ओ ओ और एच किसमें आता है, ये आता है एच टू ओ में, तो हमको दो ओ चाहिए तो हम दो एच टू ओ यहाँ पर जोड़ देंगे, तो क्या हो जाएगा C H three C O O H, ये आ गए, दो ओ इस्तेमाल हो गए यहाँ पर, दो दूनी चार एच में से एक एच यहाँ पर इस्तेमाल हो गया, तो कितने तीन एच बचे और एक एन मिलकर क्या बन जाएगा, एन एच थ्री बन जाएगा। ये गैस आपकी निकल जाती है, तो इसलिए गैस वैस का सिंबल नहीं लगाएँगे, काम खत्म। तो यही आपका एस-, एसिटिक अम्ल बन गया। देखो ये बड़ी बड़ी रिएक्शन मैं पहले इसलिए करा रहा हूं ताकि इन्हीं से रिएक्शन आपकी सारी आगे वाली सारी कंप्लीट होती चली जाती हैं। मेथिल एल्कोहल से मेथिल क्लोराइड, मेथिल साइनाइड और ये बन गया एसिटिक अम्ल। यहां तक तो आपने करी थी रिएक्शन, यहां से आ गए। अब इससे अगली वाली रिएक्शन अगली वीडियो में चलेगी, वो क्या है आपका मेथिल एल्कोहल से, मेथिल एल्कोहल से आपका मेथिल एमीन, मेथिल एल्कोहल से, मेथिल एल्कोहल से मेथिल एमीन, ठीक, मेथिल एमीन, मेथिल एमीन का मतलब C H three N H two लेकर आना है, C H three N H two लेकर आना है, यानी कि यहां से मेथिल एल्कोहल से, मेथिल एल्कोहल से इससे आपको C H three N H two लेकर आना है। देखो C H three C N तो यहां पर आ गया, यहां से आपका एन एच टू लेकर आना है। देखिएगा C H three N H two, यहाँ पर C two H five N H two आ रहा है, तो यहीं से हमको चेंज करना पड़ेगा। ये एथिल एमीन तो आया था, लेकिन हमको मेथिल एमीन लेकर आना है। तो इसके लिए हम इन चीज़ों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या हम मेथिल एल्कोहल से, जो एथिल एल्कोहल से मेथिल एल्कोहल बनाया था ना, तो वही चीज़ों को इस्तेमाल करके भी हम लेकर आ सकते हैं इसको, ठीक है। तो इसका आप करने का प्रयास कीजिए, अगली वीडियो में बनाऊंगा, क्योंकि मेरे पास आज समय बहुत कम था, लेकिन फिर भी वीडियो मतलब समय बर्बाद ना हो आपका, इसलिए एक दो रिएक्शन बना दिए मैंने, ठीक है। फिजिक्स का एक डेरिवेशन आपको कल मिलेगा, वो शाम को मिलेगा, मतलब थोड़ी देर बाद मिलेगा, ठीक है। तो अभी मेरे को नींद आ रही है, क्योंकि ड्यूटी करके आया था, उसके बाद मैं आपके लिए वीडियो बनाए। अभी इसको देख लीजिएगा, अब वीडियो बनाई जाएगी, ठीक है। थोड़ा सा नाइट ड्यूटी लग गया तो थोड़ी समस्याएं बढ़ रही हैं, ठीक है। तो वीडियो लाइक करना, अपने दोस्तों तक शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलेंगे कुछ अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।